हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ आपके अपनी होस्ट और आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारे अपनी चैनल स्ट्रेंज एडिक्षन पे दोस्तो आज हम जानेंगे भारत में मौझूद उन दस बेमिसाल और सबसे महंगे घरों के बारे में जो कहने को घर है लेकिन किसी आलिशान महल से कम नहीं तो चलिए दोस्तो शुरुआत करते हैं नमबर दस से और नमबर दस पर है रतन टाटा रेसिडेंसी दोस्तो फोटो में दिखने वाला यह घर रतन टाटा का है और इस घर को रतन टाटा निवास के नाम से जाना जाता है और यह घर मुंबई के कोला बाविस्तार में स्तीत है दोस्तों देखने में यह घर कोई वाइट हाउस से कम नहीं है यह घर तीन मंजिला है और करीबन 15,000 वर्क फूट में फैला हुआ है और दोस्तों यह घर की कीमत करीबन 150 करण रुपए बताई गई है तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों और नमबर 9 पर है NCPA एपार्मेंट मुंबई NCPA भारत का सबसे महगा एपार्मेंट है और यह मुंबई के नरिमन पॉइंट जिसे पौश इलाके में स्तीत है NCPA एपार्मेंट दोस्तों निश्ची तरूप से फ्लैट है और अगर आप 4 बेटरूम वाला फ्लैट खरीदना चाते हैं दोस्तों तो आपको करीबन 29 करोड खर्च करने पड़ सकते हैं जिसके लिए आपको अपने बैंक में एक भारी रकम होना बहुत ज़रूरी है और नमबर 8 पर है White House in the Sky दोस्तों यह गर विजय मालियका है जो कि किंग फिशर और यूबी ग्रूप के मालिक रह चुके हैं जो कि White House in the Sky के नाम से जाना जाता है यह गर यूबी सिटी बैंगलोर में स्थीत है जिसकी कीमत करीबन 100 करोड रुपय से कम नहीं है और दोस्तों नमबर 7 पर है राना कपुर निवास दोस्तों फोटो में दिखने वाला यह खोब सुरत गर राना कपुर का घर है और दोस्तों दिखने में यह गर कोई महल से कम नहीं लगता दोस्तों यहां मुंबई के टॉनी अल्टामाउट रोड के पॉर्च स्थान पर स्थित है और यहां खोब सुरत गर की कीमत लगबग 120 करोड रुपय बताई गई है और दोस्तों नमबर 6 पर है दोस्तों हम जो भव्य घर की बात करने जा रहे हैं वो मुंबई में स्थित मुकिश अंबानी के छोटे भाई अनिल अंबानी का घर है जिसे बॉडी के नाम से जाना जाता है और दोस्तों आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इस घर की कीमत क्या हो सकती है और अगर आप नहीं लगा पाए हैं तो मैं बता दूँ कि इस घर की कीमत करीबन 500 करोर रुपए या उससे भी अधिक बताई गई है और दोस्तों नमबर पाँच पर है जेके हाउस गौतम सिंगानिया रेसिडेंसी दोस्तों यह अगर मुंबई में ब्रीज केड़ी में स्थीत है यह अगर का उतम सिंगानिया ने बनवाया है जो जेके हाउस के नाम से जाना जाता है इस घर की टोटल 30 मंजिले हैं जिन में से 6 केवल पार्किंग बनाए गए हैं उसके अलावा हीट सेंटर, एक संग्रालय और हैलिपेड जैसी अध्बुच सुविदाय भी इस घर में उपलब्द है और दोस्तो नमबर 4 पर है रवीरुया रेसिडेंसी दोस्तो दिल्ली में स्थीत यह गर रवीरुया के नाम से जाना जाता है कहते हैं कि यह भव्य हविली को बनाने में बहुत ही साल और बहुत ही मैनत लगी है रवीरुया के अलवा उनके दूसरे भाई शशीरुया भी इस हवेली के मालिक है इन दोनों भाईयों ने मिलकर इस हवेली को बनवाया था जिसकी कीमत का अनुमान करीबन 120 करोर रुपय लगाया गया है और दोस्तो नमबर 3 पर है शारुक खान रेसिडेंसी दोस्तो इन्हें कौन नहीं जानता भारत के सबसे चहीते सुपरिश्टाज शारुक खान का यह गर जिसे मननत के नाम से जाना जाता है जो मुंबई के बांदरा इलाके में स्तित है भारत के अमिर अभी नेताओं में शारुक खान का नाम दूसरे नंबर पर आता है और इस घर की कीमत करीबन 150 करोड रुपए बताई गई है और दोस्तो नंबर दो पर है नविन जिन्दल रेसिडेंसी यहाँ घर राजनेता उध्यक पती नविन जिन्दल का है जो दिल्ली के लिफ्टी लूटियंस बंगलाक शित्र में स्थी थे और यहाँ एरिया दिल्ली के सबसे महंगे इलाकों में से एक है और दोस्तो यहाँ घर अम्बानी का यह गर मुंबई में स्थीत है और यह गर एंटीलिया की नाम से जाना जाता है यह गर 4 लाख वर्क फुट से अधिक की शित्र में फैला हुआ है इस घर की भवेता और सुंदर्ता को देखने के लिए दूर-दूर से लोग आते हैं इसमें लगबग हर सुविदा उपलब दहे और इस घर की कीमत करीबं 10,000 करोर रुपय के आस पास रखी गई है